चोथ मता की जै प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, कमेंट, शेर जरूर कीजिएगा आज हम आपको बताएंगे भादवे की चोथ मता की कहानी यह कहानी बहुत रोचक है और बहुत चर्चित भी है आप इस कहानी को अंत तक जरूर पढ़िएगा एक बार एक शहर में एक व्यापारी रहा करता था व्यापारी भाउती आलसी किस्म का इंसान था उसके पास उसके दादा पर दादा की कमाई हुई दोलत उसको विरासत में मिली थी जिसके कारण वहीं व्यापारी कोई काम धंदा नहीं किया करता था और उन्हीं पैसों से अयासी किया करता था और अपने सारे मजे किया करता था व्यापारी का एक बेटा था जो व्यापारी की तरह बहुत आलसी और मक्कार था व्यापारी ने अपने बेटे का विवै एक अच्छी सुन्दर और शुशिल कन्या से किया था विवय होने के बाद भी व्यापारी का बेटा कुछ भी नहीं किया करता था व्यापारी गर पर आलसी बना पड़ा रहता था व्यापारी और उसका बेटा दोनों घर पर ही रहते थे और विरासत में मिली दोलत को उड़ाया करते थे और अपनी जिन्दगी के मजे लिया करते थे और अपनी जिन्दगी जी रहे थे व्यापादी के बेटे की पतनी जब भी बाहर कुड़ा फेकने के लिए जाती थी तब उससे उसके पडोश में रहनी उस महिला से कहती थी कि मैंने आज खाने में ठंडी ठंडी और बासी रोटी खाई है और वह आप बोलकर अंदर आ गई जब भी व्यापारी के लड़के की पतनी कुड़ा फेकने बाहर जाती पडोस में रहने वाली महिला उससे रोज यहीं पूछने लगी व्यापारी के बहुबस यहीं जबाब देती की ठंडी ठंडी और बासी रोटी खाई है एक दिन अचानक से जब व्यापारी के लड़के की पतनी कुड़ा फेकने के लिए बाहर गई तब पडोस में रहने वाली महिला ने उससे पूछा क्या आज तुमने खाने में क्या खाय है तब लड़की की पतनी ने बताया की ठंडी ठंडी भासी रोटी खाई है तो यह बाद व्यापारी की बेटें ने सुन ली जिसके बाद व्यापारी का बेटा अपनी मा से बोला और उससे कहने लगा मा तुम हम लोगों को रोज गाना गरम खिलाती हो और मेरी पतनी को बाहर जाकर प्रोस में रहने वाली महिला से बोलती है कि उसने आज थंडी और बाशी रोटी खाई है लेकिन मेरी पतनी ऐसा क्यों बोलती है लड़के की माने कहा कि बेटा मतों तुम लोगों के सामने गरम खाना तुम लोगों को खिलाती हूँ पता नहीं तुमारी पतनी ऐसा क्यों सबको बोलती है तब लड़के की माने कहा अगर तुमको मेरी बात पर भरोसा नहीं है तो कल तुम खुदी देख लेना कि मैं कैसा खाना तुम सबको खिलाती हूँ और तुम्हारी पत्नी को देती हूँ लड़के ने का ठीक है व्यापरी के लड़के ने सच्चा जानने के लिए एक नाटक किया व्यापरी के बेटे ने अपनी तबियत खराब होने का नाटक करने लगा वे पलंग पर जाकर चद्दर ओड कर लेट गया चद्दर में से चुपचाप सब कुछ देखने लगा जब लड़के की मा ने सभी को खाना परोसा तो उसने देखा कि मेरी मा ने तो गरम खाना ही मेरी पत्नी को खिलाया है मेरी मा को एकदम सत्य बोल रही है जैसे ही उसकी पत्नी खाना खाकर उठी तो वह लड़का अपने पत्नी के पीछे गया और उसने देखा कि जब उसकी पत्नी कुड़ा फेकने के लिए बाहर गई है तब पडोस में रहने वाली महला ने उसे एक बार फिर से वहीं पूछा आज तुमने खाने में क्या खाया है जिसके बाद उसके पत्नी ने एक बार फिर से उसे पडोसन को वहीं जबाब दिया जो हर बार बोलती है आज मैंने ठंडी बासी रोटी खाई है पत्नी की यह करतूर देखकर उसने अपनी पत्नी से कहा मेरी माँ तुमें रोज गरम खाना खिलाती है तुम पडोसी को यह बोलती हो कि वह तुमें ठंडा और बासी खाना खिलाती है लड़के की पत्नी बहुत बुद्धिमान और चालाग थी उसने अपने पत्नी को समझाया कि ना तो आप बहाद जाकर पैसे कमाता हो कि वह सही बोल रही है अगर मैंने अभी धन नहीं कमाया तो आगे बहुती बड़ी दिक्कत हो सकती है जिससे वह लड़के ने यह तै कर लिया कि वह पैसा कमाएगा जिसके लिए व्यापारी की बेटे ने यह तै कि वह विदेश जाएगा और विदेश में बहुत सारा धन कमाएगा व्यापारी का बेटा धन कमाने के लिए विदेश चला जाता है अपने पती के विदेश जाने के बाद उसकी पतनी 12 महिने के लिए दिवे की चोथ का वरत रखने लगती है जिसकी बाद चोथ माता और बिंदैक जी एक बार जब विदेश में अपने गहरी नीद में सो रहे थे तो उसके सपने में जाकर चोथ माता ने कहा तुम अपने घर चले जाओ तुम्हारी पतनी तुम्हें बहुत याद कर रही है और वहे तुम्हारा इंतजार कर रही है लड़के ने चोथ माता से कहा कि मैं यहां से कैसे जा सकता हूँ मेरे यहां पर बहुत सारा व्यापार फैला हुआ है मेरे जाने के बाद उस व्यापार को कौन देखेगा चोथ माता ने लड़के से कहा कि तुम चिंता मत करो, कल तुम सुबह एक दिये को जला कर उसके पास बैठ जाना, जिन जिन लोगों को तुमको पैसा देना है, वे तुमको पैसे दे जाएंगे, और जिन जिन लोगों को तुम्हें पैसा देना है, वे तुमसे पैसा ले जाएंगे, इस प्रकार से तुम्हा कर बैठ गया जिसके बाद व्यापारी आए उसको पैसा दे गए और जिसको उसे पैसा देना था वे Singapore ले गए व्यापारी के लड़के का व्यापार एक दिन में सिमट गया जिसके बाद व्यापारी का बैटा अपने घर जाने के लिए के ऐसा करने पर साप भहुत क्रोधित हो गया और वह नागराज थे तब ही नागराज ने उस लड़के से कहा कि तुमने ये क्या किया मैं नाग योनीशे छुटकारा पाने के लिए जा रहा था लेकिन तुमने ऐसा होने नहीं दिया अब मैं तुमको जान से मार दूँगा जि कब कल आप मेरे घर आकर मुझे मार देजिएगा जिसके बाद नागराज ने व्यापादी की बेटे को जाने दिया थोड़ी देर में अपने घर पहुंच गया लेकिन व्यापादी का बेटा बहुत डरा हुआ था तब ही उसके पत्नी ने पूछा आप इतने भैबीत क्यों हो तब उसने अपनी पत्नी को बताया कि मेरे साथ रास्ते में ये दुरगटना घटी थी एक नागराज अपनी नाग योनी से मुक्तों ने जा रहे थे लेकिन मैंने उनको जाने से रोग दिया जिससे वह बहुत क्रोधित हो गे और उन्होंने मुझे मारने का वचन लिया ह कल वह मुझे मारने के लिए आएंगे म्यापरी के बेटे की पत्नी बहुत चालाक और बुद्धिमान थी उसने अपने पती की बास सुनकर अपने घर की शीडियों पर कुछ ना कुछ रख दिया उसकी पत्नी ने पहली सीड़ी पर दूद रख दिया दूसरी सीड़ी पर ब बुद्धिक को मारने के लिए आये तब उन्होंने सीड़ियों में दूद देखा तो उन्होंने उस दूद को पी लिया और एक एक करते सभी सीड़ियों को सारी चीजे खा लिए तब उन्होंने बोला कि व्यापरी तुमने मुझे बहुत प्रसंद किया है लेकिन मैंने कि मैं तुमको मारूंगा जरूर अम मैं कुछ नहीं कर सकता मैं अपने वचन से बंदा हुआ हूँ जिसके बाद नागराज व्यापरी के बेटे को मानने के लिए सातों सीड़ी पार करके उसके कमरे के पास जाने लगे तब वाँ चोथ माता और बिंदाएक जी ने आकर उस नागराज को अपनी तलवार से काट काट कर चारो तरफ फैंक दिया जिसके बाद नागराज का एक हिस्सा लड़के के जूते में चला गया नागराज ने कहा मैं यही छुपा रहूँगा और कल जब सुबह व्यापर जूता पहनेगा तब मैं उसको काट लूँगा लेकिन तब ही अचानक से वहां बहुत सारी चीर्टियां आ गई और उन्होंने नागराज को देखा कि जूते के अंदर है तब चीर्टियों ने कह कि इसकी पत्नी तो हमें रोज कुछ ना कुछ खाने के लिए देती है आज हम लोग इसके पत्ती की जान बचाते हैं चीर्टियों ने नागराज को खा लिया चीर्टियों के खाने के बाद चारो तरफ खून ही खून फैल गया था जैसे ही सुबह हुई तब लड़के की बहु डर गई और उसने सोचा कि मेरी बेटी की और मेरी बहु को किसी ने मार दिया है वह बहु जोर जोर से चिलाने लगी अपनी मा की आवास सुनकर व्यापारी का लड़का और उसकी पत्नी तुरंत कमरे से बहार निकल गए तबी लड़के की माने अपनी बेटे और और नहीं रखा तब लड़के ने अपनी पत्नी से पूचा तुमने बरत रखा था जाने के बाद 12 महीने तक चोवत माता की पूझा की थी और उनका वरत रखा था उन्हें की ढाने बचाई ए tweeting लड़के की माने लड़के से का मैं तुस्वारी में थे रोज खाना देने जा और एक रोटी जमीन में गाड देती थी एक रोटी महित्राने को देती थी और बच्ची वी एक रोटी चाराथ को चंध्रमा को अधरे दे कर खाती थी लेकिन तभी लड़के की माने कहा, मैं तेरी बातों का विश्वास कैसे मालनो जिसके बाद लड़के की पत्नी ने कहा, माजी आप गाय माता से पूछ लो पत्नी जमीन खोओ रदेखा तो रोटी के जगह सोने की रोटी थी, यह बात भी ससाबित हुई फिल लड़के की पत्नी ने मैत्राने से पूछा तो उसने भी हा कर दी ये बात भी सही हो गई मेरी बहुने चोथ माता और बिंदैक जी की पूजा की थी लड़के ने अपनी पत्नी को धन्यवा दिया और सभी लोग मिल जूल कर रहने लगे बोलो चोथ माता की जै